हाई बच्चो गुड मॉर्निंग हमारे चैनल से जुड़े हुगे सभी बच्चो का हर्दी कभी नंदर मैं बच्चो आप लोगों को आज जो मैं वीडियो दे रहा हूं लाइफ क्लास क्लास फुला सा गंदा था मैं आया साफ करवाया इसलिए लेट हो गया ताज तो क्लास न को कल लेशन 8.1 का तीन नमर कोस्चन तक आज मैं बताने जा रहा हूं चार नमबर से बच्चो ध्यान देंगे चार नमर कोस्चन कहता है 15 कॉट ए बराबर 8 is equal to 8 तो साइन ए और सिक ए का मान जाते है तो कहता है बच्चो कि सबसे पहले ध्यान देना कहता है कि 15 कॉट ए बराबर कितना 8 तो इसलिए कॉट ए बराबर आपका 8 बटा 15 तो कॉट ठिटा बराबर हो जाएगा बी बटा पी आप चांते हैं कॉट ठिटा बराबर होगा बी बटा पी तो बी बटा पी हो जाएगा तो बी का मान आपका दिया गया 8 और पी का मान दिया गया कितना? 15 तो घट रहा है क्या H तो H का माने निकाल लेगे H का सुत्र मैंने बताया था आप للोगों को तो H वराबर होता है आपका की P का αस्कार प्लस क्या बी का αस्कार तो H वराबर निकाल लोगे P का αस्कार तो 15 का आपका αस्कार हो जाएगा प्लस V का स्कॉाइर तो आट का स्कॉयर हो जाएगा तो 15-15 दूसर कितना 25 और 8-8 कितना 64 तो हो जाएगा 5-4 कितना 9 छो दू Watson कितना8 और A आपका 2 तो 17 आने निकल के च्थुटा तो A आपका निकल कर 17 आ गया अब जानी च्छुटा कि आपको कहता है निकालने के लिए क्या तो निकालने के लिए कहता है साइण A और सिख A का मान तो इसलिए निकल जाएगा lens साइन ए बराबर पी घ्याच और छीटवर आज्वर्च जिस चैटए जाग है तो पी घ्या और गान कितना मेंद सब्सक्राइड एंसक्राइन निillगकर लें Sudsenud तो आपका निकल गया सिख A तो होता है H बटा क्या B, हाना कॉस का उल्टा हो जाएगा तो H कमान कितना है 17 है और B B कमान कितना है बच्चो तो B कमान आपका आठ दिया गया अनसर आगया कोई दिक्त बच्चो तो यही कहता है आपका चार नमबर question number five करता है बच्छों यही पर मैं दे देता हूं question number five कहता है बच्छों कि और ट्रीकोलमी तिये अंग पाथ परिकृइट किजिए बच्छों कहता है कि एक ठीटर बराबर किल थिटर बराबर बच्छों कहता है कि तेरह बटा बारा कहता है छुटा कि सेख ठीटा बरावर कह रहा है आपका तेरह बटा बारा तो अन्न त्रिकोनमिती या नुपाद तो आप जानते हैं बचों कि त्रिकोनमिती में छानिस पक्ती होता है तो अन्न त्रिकोनमिती या नुपाद एक तो दिया हुए सेक ठीटा, तो अन्य पाँच और निकालेगे, लिकिन हम जानते हैं कि सेक ठीटा बरावर होता है H बटा B, सेक ठीटा बरावर सुत्र होता है H बटा क्या? B, तो आप जानते हैं H का मान दिया गया 13 और B का मान दिया गया कितना? B, 12, आपका 12 दिया गया, तो H मालूम है, B मालूम है, घट रहा है क्या P, क्या घट रहा है P, तो जब P घट रहा है बच्चों, तो सबसे पहले ध्यान देना कि P बरावर निकालेंगे H का स्क्वाइर और माइनस B का स्क्वाइर, सुत्र होता, तो H का स्क्वाइर बोले तो 13 का स्क्वाइर, और B का स्क्वाइर बोले तो 12 का स्क्वाइर, तो 13, 13 या 199 और बरबर रही है कितना? 44, अब 119 में से 144 जाएगा, तो बच्चों बचेगा कितना? 25 और 25 का बरबुल कितना? 5, अब इतना निकल गया, तो अन्य तरी कोन मीत ये कहता है कि साइन ठिटा, तो P बटा H, तो P का मान कितना है? 5, H का मान कितना है? 13, अब इसी का उल्टा कॉसिक होता है, तो कॉसिक ठिटा, कॉसिक ठिटा बराबर हो जाएगा, 13 बटा कितना? 5 हो जाएगा, अब कहता है कॉस ठिटा, तो कॉस ठिटा सेक का उल्टा हो जाएग तो बारा बट्टा कितना हो जाएगा तेरा अब कहता है आपको छुटा टैन ठीटा तो टैन ठीटा पी बट्टा बी होगा तो पी का मान कितना निकला पांच और बी का मान कितना होगा तो बारा अब टैन का उल्टा कॉट होगा तो कॉट ठीटा टैन का उल्टा कॉट है तो क question number अब चलते हैं हम लोग 6 में, question number हम लोग चलते हैं किसमें, 6 में, 6 का अच्छा ही सारे बच्चो, जलासा ध्याम देंगे, 6 number question में, देखिए बच्चो, 6 में कहता है, कि अधिक कोण A और कोण B, noon कोन है, noon कोण मतलब जो कि 90 दिदि से कम है, noon कोन हो, जहां Cos A बराबर Cos B, Cos A बराबर Cos B, तो दिखाएं की, दिखाएं मतलब सिद्ध करे, साबित करें, कि कोण A बराबर कोन B, तो ध्यान देना मेरे बच्चों, किसी समकोन तरभोज में, कहता है कि किसी समकोन तरभोज में, मान लेते हैं, ए कोई समकोन तरभोज है, ए आपका कैसा तरभोज है, समकोन तरभोज में, बच्चों, मान लेते हैं, ए आपका कैसा तरभोज है, समकोन तरभोज, तो कहता है, ए A, B, C बहु, एक कौन भी नियून कौन है जैसे कौन C को हम 90 डिगरी दे दिये तो 90 डिगरी दिये तो A दोनों कौन नियून कौन हो जाएगा अब चलते हैं बच्चों कि निकाल लेते हैं संकौन तिरगोज संकौन तिरगोज ABC ने कहता है मेरे भाई कि कॉस ए निकार लेजिए कॉस ए तो कॉस ठिक्टा बराबर होता है बड़ता है तो 90 के सामने की भुजा तो कर्ण होगा ये 90 के सामने की भुजा कर्ण होगा ह तो मालू है अब ए कहा तो ये कोन लिया तो इस कोन के सामने वाले भुजा क्या है गूई तो A, B तो B कौन सी बुजा हो गया? अनि B जो है अधार हो गया? तो अधार हो गया A, C और करन कौन हो गया? आपका A, B. करन को गया? mapa A, B. या A, तो A-C बटा ये B, अबर कौन ले लिया कौन, B, तो इसके सामने वाली भूजा तो A लंब होगा, लेकिन हमें लंब नहीं चाहिए, हमें चाहिए अधार, तो अधार किसका मान होगा, B-C का, तो B-C, अब बटा कर्न, कर्न कितना, A-B, अब आप जानते हैं, कॉस A का मान already निकल चुका, कॉस B का भी मान already क्या हुआ, निकल चुका, जब कॉस A और कॉस B का मान निकल गया, मेरे भाय, कॉस A और कॉस B का जब मान निकल गया, तो अब प्रस्न से कहता है, कहता है, प्रस्न से, क्या कहता है प्रस्न से, प्रस्न से कहता है, कि कॉस A बराबर कॉस B, कॉ परसल से कहता है, cos A बराबर cos क्या? B, तो cos A का मान कितना आ गया? AC और बटा AB, और cos B का मान BC और बटा AB, एधर भाग में इधर आएगा तो गुना में, तो मैं इसको डारेक्ट नी काटना चाहता हूँ, डारेक्ट नी कर सकता है, आने तो इधर भाग में उधर जाएगा गुन कठी जाएगा, तो यहां पर बच गया AC बराबर BC, और हम लोग जानते हैं कि अगर कोई सम्दी बाहुत तिर्भुज है, तो सम्दी बाहुत तिर्भुज के दोनों भुजा और दोनों कौन बराबर होता है, सम्दी बाहुत तिर्भुज का दोनों कौन और दोनों भुजा आपस में क्या होता बराबर तो जैसे अगर माम नहीं आ जाए कि ए तिर्भुज संधिवावू तिर्भुज क्या है संधिवावू तो ए दोनों भुजा बराबर है तो इसके सामने का कौन ए और इसके सामने का कौन ए इसके सामने का कौन ए और इसके सामने का कौन ए भी तो यहां पर देखिए इस तिरभोज में जब संकौन बनाया तो संकौन में चलेगे अब हमको सम्धिवावों से कोई मतलब नहीं अब AC बराबर BC हो गया मने AC बराबर कौन हो गया BC तो AC के सामने का कौन कौन है कौन B AC के सामने का कौन कौन है कौन B तो इसलिए कौन B और BC के सामने का कौन कौन है A आपका A तो A आपका हो जाएगा कौन छुटा कौन A तो कौन B बरावर तो कौन A हो गया A C के सामने का कौन B और B C के सामने का कौन A तो दोनों तो इकवर हो गया दोनों क्या हो गया बरावर इकवर जब दोनों बरावर हो गया तो अब इसको सजा के भी लिख सकते हैं कि कोन A और बरावर कोन B यही आपका प्रूब दूगो गया यही आपका प्रूब दूगो गया कोन A बरावर कोन B बचों तो आज इस वीडियो को आपने देखा बच्चों इसमें जादा आपका M.B. खाएगा इसलिए हर वीडियो में मैं चार वीडियो रोज दूगा चुटा दो सुबह दूगा और दो साम दूगा तो चार वीडियो दूगा तो चार वीडियो को आप देख लेगे और लाइव कलास जो आपका है वो लाइव कलास आपक कल से मतलब मंगलवार से मंगलवार से कंतिन्यू चलेगा मेरे बच्चों धन्यवाद बच्चों धन्यवाद यही आपका कॉस्ट्छा क्राता है एक पस्ट नमर छे मैं आज अगला वीडियो में साप नमर से बताऊंगा फर्टेप्टर खतम करूंगा धन्यवाल में चेके